हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे study view education channel में। आज की जो dictation है 70 वर्ड पर मिनट की स्पीड पे लिखेंगे। dictation स्टार्ट होगी 3 सेकंड बाद। Ready start. महोदय, जन्म से ही बच्चा अनेक वस्तुओं का उपभोक्ता बन जाता है। विराम। दूध, दवाएं, साबुन, सुरमा, पाउडर, कपड़ा, बिस्तर, खिलौने इत्यादि कितनी ही चीज़ों की बच्चों को आवश्यकता पड़ती है। विराम। बहुत सी चीज़ों में होने वाली मिलावट या पटिया चीज़ें बच्चों के स्वास्थ्य को प्रभावित करती हैं। विराम। माँ के दूध के स्थान पर डिब्बे का दूध, मिलावटी दवाएं, नुकसानदेह साबुन, पाउडर, काजल इत्यादि बच्चों में नाना बीमारियों को उत्पन्न करते हैं। विराम। यहीं से बाल उपभोक्ताओं के रूप में बच्चों की शारीरिक क्षति प्रारंभ हो जाती है। विराम। बच्चे ज्यों ही चलना सीखते हैं उनके कदम टॉफी, आइसक्रीम, इमली, चूरन इत्यादि खरीदने के लिए घर से बाहर निकालने लगते हैं। विराम। ये बाल उपभोक्ता अपने भले बुरे का ज्ञान नहीं रखते हैं। विराम। इसलिए ये बच्चे एक ओर मिलावट युक्त खाद्य पदार्थ खाकर बीमारियों से ग्रसित हो जाते हैं तो दूसरी ओर पैसे की बर्बादी करते हैं। विराम। स्वभाव से बच्चे ज़िद्दी होते हैं। विराम। वे जिस चीज़ को देखते हैं उसी को खरीदने की मांग करने लगते हैं। विराम। कोई भी फेरी वाला, ठेले वाला घर के आगे से गुजरते ही वे उस वस्तु को खरीदने की जिद करने लगते हैं। विराम। भले ही वह वस्तु उनके मतलब की हो या नहीं। विराम। फेरी वाले भी बच्चों का मनोविज्ञान जानते हैं। विराम। जिस घर में उन्हें बच्चों की उपस्थिति का आभास होता है, उसके आसपास देर तक खड़े होकर आवाज़ लगाते रहते हैं। बिक्री के संकेत के रूप में पंघटी आदि बजाते रहते हैं। विराम। इन आवाज़ों को सुनकर बच्चे सहज ही घर के बाहर आकर वस्तु खरीदने की जिद स्वजनों से करने लगते हैं। विराम। अनेक बार तो जब घर के लोग बच्चों की मांग को पूरा नहीं करते हैं तो वे दूसरों से चीज़ दिलाने के लिए रिरियाने लगते हैं। विराम। यहीं से उनके मांगने की आदत विकसित होती है और वे बेशरम बन जाते हैं। पैरा। मेलों ठेलों या हाट बाज़ारों में बच्चे प्राय हर वस्तु खरीदने की इच्छा जाहिर करते हैं। विराम। कभी कभी तो वे फेल भी जाते हैं। विराम। ऐसे में मजबूर होकर अभिभावकों को शर्म के कारण वस्तु दिलानी पड़ती है। विराम। दुकानदार बच्चों की जिद का फायदा उठाकर मुंह मांगे दाम वसूल करते हैं। विराम। मेलों में बच्चे प्राय एक खिलौना लेने के बाद दूसरे खिलौने की ओर, दूसरे के बाद तीसरे खिलौने की मांग करने लगते हैं। विराम। बच्चों की ऐसी हरकत पर माँ बाप को गुस्सा भी बहुत आता है, पर वे विवश होते हैं। विराम। बाजार में हंसी भी नहीं करा सकते। विराम। इसलिए जानकर भी ठगे जाते हैं। विराम। छोटे बच्चों को जैसे ही कागज और नोट में भेद करना आ जाता है, ये नोट देखते हो बीज खरीदने चले देते हैं।
आइसक्रीम, बुढ़िया के बाल या चूरन इमली वाले की आवाज़ सुनते ही पैसे या नोट लेकर दरवाजे के बाहर आ जाते हैं। विराम। उन्हें न तो यह ज्ञान होता है कि यह 5-10 पैसे का सिक्का है और न ही उन्हें ये पता होता है कि क्या खरीदना है। स्टॉप। स्टूडेंट्स, इस डिक्टेशन की जो पीडीएफ है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और टेलीग्राम का लिंक है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। जैसे ही आप ये डिक्टेशन लिख लेते हो इसके बाद आप एक बार चेक करके ज़रूर देखिए कि आपने जो भी आउटलाइन बनाई है उसको पढ़ने में आ रहा है या नहीं। और यदि आपने हमारे study view education channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। Thank you.